Hello guys, welcome to my channel PK commerce study. आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर लेके आई हूँ, जो कि ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में बहुत बार आया है। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में भी आ जाए, तो केयरफुली इस क्वेश्चन का उत्तर को देखिए ताकि आपके एग्ज़ाम में आए तो आप अच्छे से लिख सके। तो मैं बता दूं, पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे संगठन के अर्थ, परिभाषा एवं विशेषताएं। तो आज का क्वेश्चन है औपचारिक और अनौपचारिक संगठन में अंतर। तो सबसे पहले मैं समझा दूं औपचारिक और अनौपचारिक शब्द का मीनिंग क्या होता है। औपचारिक वह है जो लीगल के तहत नियमानुसार बनाया जाता है और नियम के अनुसार कार्य को किया जाता है, इसलिए संगठन बनाया जाता है ताकि नियम के अनुसार संगठन बनाकर कार्यों को सफल बनाया जा सके। जैसे स्कूल में बनाया जाता है, कॉलेज में और ऑफिस के कार्यों में एक संगठन बनाकर कार्य को संपन्न किया जाता है। और अनौपचारिक संगठन वह है जो लोग अपने मत के अनुसार से बनाते हैं और जब मन करता है तब ये संगठन को ख़त्म कर देते हैं, इसे अनौपचारिक संगठन कहते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं औपचारिक और अनौपचारिक संगठन में क्या-क्या अंतर है। औपचारिक और अनौपचारिक संगठन में अंतर, difference between formal and informal organisation. तो हम लोग अंतर के आधार पर दोनों के अंतर को देखेंगे। तो पहला है उत्पत्ति के आधार पर। इसकी उत्पत्ति अधिकारों के प्रत्यायोजन द्वारा होती है, जबकि अनौपचारिक संगठन इसकी उत्पत्ति स्वतः पारस्परिक सामाजिक संबंधों के कारण होती है। दूसरा है उद्देश्य। औपचारिक संगठन का उद्देश्य यह होता है, ये संगठन तकनीकी उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बनाए जाते हैं, जबकि अनौपचारिक संगठन ये संगठन सामाजिक संतुष्टि प्राप्त करने के लिए बनाए जाते हैं। तीसरा अंतर है सदस्यों के संबंध। औपचारिक संगठन में इसके सदस्यों में अव्यक्तिगत संबंध होते हैं, जबकि अनौपचारिक संगठन में इसके सदस्यों में व्यक्तिगत संबंध होते हैं। चौथा अंतर है आकार। औपचारिक संगठनों का आकार बहुत बड़ा हो सकता है, जबकि अनौपचारिक संगठन का आकार इससे छोटा ही रहता है।
पांचवा अंतर है नियम, अधिकार, कर्तव्य एवं दायित्व। औपचारिक संगठन में नियम, अधिकार, कर्तव्य एवं दायित्व आदि सभी लिखित रूप से होते हैं, जबकि अनौपचारिक संगठन में इसमें लिखित रूप से कुछ भी नहीं होता है। छठा अंतर है सत्ता का प्रवाह। औपचारिक संगठन में इसमें सत्ता का प्रवाह ऊपर से नीचे की ओर चलता है, जबकि अनौपचारिक संगठन में इसमें सत्ता का प्रवाह या तो नीचे से ऊपर की ओर अथवा समतल रूप से चलता रहता है। सातवां अंतर है अस्थायित्व। ये संगठन अधिक अस्थायी एवं दीर्घकालीन होते हैं, जबकि अनौपचारिक संगठन में ऐसे संगठन के अपेक्षाकृत कम अस्थायी एवं अल्प आयु वाले होते हैं। आठवां अंतर है अधिकार सत्ता। इनकी अधिकार सत्ता पद के साथ जुड़ी रहती है, जबकि अनौपचारिक संगठन में इसकी अधिकार सत्ता व्यक्ति के साथ जुड़ी रहती है। नौवां अंतर है स्थापना। औपचारिक संगठन की स्थापना योजनाबद्ध तरीके से की जाती है, जबकि अनौपचारिक संगठन की स्थापना नहीं की जाती, अपितु स्वाभाविक रूप से वे स्वतः ही स्थापित हो जाते हैं। दसवां अंतर है संगठन चार्टों का उपयोग। औपचारिक संगठन का प्रदर्शन करने के लिए संगठन चार्टों के उपयोग किया जाता है, जबकि अनौपचारिक संगठन में संगठन चार्टों के उपयोग करने का प्रश्न ही नहीं उठता है। उम्मीद है आप लोगों को औपचारिक और अनौपचारिक संगठन में अंतर बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।